सो, यहाँ पे गाइज हमारे पास चार वॉचेस हैं, देख सकते हो यहाँ पे चार नहीं शायद पांच हैं। तो यहाँ पे हम बताने वाले हैं अंडर टू थाउजेंड रुपीज़ के प्राइस ब्रैकेट में बेस्ट वॉच राउंड डायल भी हो सकती है, स्क्वायर डायल भी हो सकती है और गाइज यहाँ पे बड़ी डिस्प्ले वाली भी हो सकती है। तो यहाँ पे सब कुछ आप सभी के सामने बताने वाला हूँ। एंड गाइज एक लाइक तो बनता है इस वीडियो के लिए, आप सभी के लिए चुन चुन के वीडियो लेके आते रहते हैं। इसकी सारी की सारी वॉचेस की इवन लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, एक लाइक कर दीजिए एंड इस वीडियो को मैक्सिमम से मैक्सिमम लोगों तक शेयर कर दीजिए। गिव अवे लाइव था, बहुत सारे लोगों ने ग्रैब किया, करीब पाँच छः वॉचेस को ग्रैब कर लिया ऑलमोस्ट हाफ प्राइस में। तो उन सबको कॉन्ग्रेचुलेशंस एंड आई होप आप सभी को वॉच अच्छी लगी होगी, सबको पहुंच चुकी है वॉचेस। तो फिलहाल यहाँ पे नेक्स्ट गिव अवे कब होगा, आप सभी को कब मिलने वाला है नेक्स्ट गिव अवे? तो गाइज एक गिव अवे ऑलरेडी हमारे चैनल पे लाइव है। वो गिव अवे है पता है किस वॉच का? वो है फायरबोल्ट की रेसिंग सीरीज में से आपकी कोई सी भी एक वॉच आपको मिल सकती है सिर्फ और सिर्फ टेन परसेंट प्राइस पे। यस, जैसे सात हज़ार रुपये की वॉच है तो सात सौ रुपये की मिलेगी। तो उसके लिए क्राइटेरिया मैंने बता रखा है, टेन के व्यूज जैसे कंप्लीट होते हैं उस वीडियो को आपको आप में से किसी एक पर्सन को वॉच मिल जाएगी। तो गाइज जाके चेक कर सकते हो कितने व्यूज आ चुके हैं एंड अभी मैक्सिमम से मैक्सिमम लोगों तक शेयर कर दो उस वीडियो को भी, ताकि आप सभी के लिए वो गिव अवे लाइव हो सके। वो गिव अवे कब तक वैलिड है? नेक्स्ट मंथ पंद्रह तारीख तक, मतलब अगले मंथ, अगला आधा महीना जनवरी फिफ्टीन तक वो रहेगा वैलिड। तो तब तक अगर व्यूज आते हैं बहुत अच्छी बात है, नहीं आते तो कोई बात नहीं, नेक्स्ट गिव अवे मैं इसको इंक्लूड कर दूंगा, तो स्टे ट्यून रहेगा। नेक्स्ट गिव अवे कब आएगा तो वो भी आपको मिल जाएगा, पता है कब? वो मिलेगा आपको 42 के सब्सक्राइबर के बाद। यस, 42 के सब्सक्राइबर हो जाते हैं जैसे ही, या उसके ऊपर थोड़े से हो जाते हैं, तो मैं next next give away plan करूंगा। एंड इस बार गिव अवे पूरा टोटली फ्री रहने वाला है, आप चिंता मत करिए। बहुत सारे लोग चाहते हैं फ्री वाला गिव अवे लेके आऊँ, तो गाइस उसके लिए आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा, वीडियोस को देखना पड़ेगा, शेयर करना पड़ेगा, ताकि व्यूज आए, देन ओनली मैं आप सभी के लिए फ्री वाले गिव अवेज लेके आता रहूंगा। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं आप सभी के लिए। टाइम ऑलरेडी बहुत ज़्यादा जा चुका है, तो यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैं वॉच रखना चाहता हूँ, ये है अभी हाल फिलहाल में आई थी beatxp की न्यू वॉच। काफ़ी कमाल की वॉच है गाइस, लुक और फील काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे वायरलेस चार्जिंग के साथ ही वॉच आती है, सिर्फ सोलह सौ रुपये के प्राइस ब्रैकेट में वायरलेस चार्जिंग इसमें देखने को मिल रही है। और गाइस रोटेटिंग क्राउन का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है, काफ़ी अच्छा यहाँ पे परफॉर्म करता है। एंड साथ ही में यहाँ पे one point three two inches की डिस्प्ले, जिसकी वजह से ये वॉच काफ़ी स्लीक लगती है, काफ़ी स्लिम लगती है। और ये लास्ट मीडियम टू थिन सारे रिस्ट के लिए काफ़ी परफेक्ट है। इवन स्किन रिस्ट पे चल सकती है, बट ध्यान रखना थोड़ी सी मोटी है, तो ये लास्ट मीडियम टू थिन रिस्ट के लिए तो काफ़ी परफेक्ट बनी हुई है। और सोलह सौ रुपए के किलर डील पे मिल रही है आपको। एमोलेड, ट्रू एमोलेड डिस्प्ले मिलती है, डिस्प्ले काफी अच्छी, two point five D curve glass देखने को मिल जाता है। इसमें फ्लॉ यही है कि जब कॉल वाल आता है ओनली वाइब्रेट करता है, रिंग नहीं करता। अलार्म लगाओगे ओनली वाइब्रेट करेगा, रिंग नहीं करेगा। तो ये सब चीजें हैं थोड़ा सा इसमें। And twenty M M strap size है, आफ्टर मार्केट का आप चाहो तो इसमें लगा सकते हो। वायरलेस चार्जिंग की वजह से यहाँ पे काफी फास्ट चार्ज होती है इसकी, कह सकते हो मतलब नॉर्मल जो वॉचेज है उससे अराउंड ट्वेंटी मिनट्स या टेन मिनट्स पहले चार्ज होती है वॉच, तो ये भी काफ़ी अच्छा है। एंड काफ़ी कंफर्टेबल रहती है, हाथों पे काफ़ी अच्छी लगती है। देख सकते हो यहाँ पे मैंने अपने हाथ पे पहन रखा है, मेरे हाथ मीडियम है तो इस रिस्ट पे इस तरीके से लग रही है। तो गाइज लिंक इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जाके आप ग्रैब कर सकते हो, बाय कर सकते हो इस वॉच को। ये अल्ट स्पंक प्रो कह सकते हो या beatxp वेगा एक्स की हूबहू डिट्टो यूआई की पूरी की पूरी कॉपी लगती है ये। नेक्स्ट जो वॉच है वो हमारे पास है यहाँ पे ये वाली वॉच कम प्राइस में अभी ये डील पे ही है, एक लूट किलर डील पे है। यस fireboltt की emperor ये पता कितने की मिल रही है आपको? ये मिल रही है सर पंद्रह सौ रुपए की प्राइस ब्रैकेट में। सबसे तगड़ी यहाँ पे डील बन जाती है, सारी जितनी पाँच वॉचेज रखी हैं, इनसे सबसे तगड़ी डील बन जाती है, क्योंकि ये पंद्रह सौ रुपए में एक किलर डील बन जाती है। एंड इस प्राइस ब्रैकेट में रेयरली चांस रहता है कि ये वॉच जाती है। काफी बड़ी डिस्प्ले मिलती है वन पॉइंट नाइन सिक्स इंचेस की डिस्प्ले और यहाँ पे एमुलेट है ट्रू एमुलेट मिलती है टू प्रॉपर ब्लैक पंची कलर्स देखने को मिल जाते हैं इसमें देखने के लिए। और सिमेट्रिकल टाइप की बेल्ट है, काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम फील लगता है हाथ में, काफ़ी अच्छी लगती है। और ये वॉच वैसे एक इशू है इस वॉच के अंदर, वही सेम जो beatxp की न्यूक में था, जब कॉल वॉल आती है ओनली वाइब्रेट करती है और अलार्म लगाओगे ओनली वाइब्रेट करेगी, रिंग का ऑप्शन नहीं मिलता इसमें देखने के लिए। ये वॉच आपके लास्ट टू मीडियम स्केल ठीक है, थिन पे अच्छी लगेगी, ध्यान रखना, ठीक है। मेरे मीडियम स्टेम इस तरीके से लग रही है वॉच, ये अच्छी लगेगी। सिक्स इंचेस की रिस्ट हो या सिक्स इंचेस से ऊपर हो उस पर अच्छी लगेगी, उससे नीचे ये वॉच अच्छी नहीं लगेगी, अगली लगेगी उस पर हाथों पे। तो गाइज इसमें भी ट्वेंटी एम एम का स्ट्रैप साइज है, आफ्टर मार्केट का आप इसमें भी लगा सकते हो। मैं चाहे इन दोनों को कंपेयर करके भी दिखा दूं आपको, तो यहाँ पे ट्वेंटी एम एम का ही है, दोनों में ही देख सकते हो, इन दोनों का इंटरचेंज भी हो जाएगा। तो गाइज इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगी, जाके ग्रैब कर लो, इससे बेटर डील आपको नहीं मिल सकती। <laughs> I know यहाँ पे काफी तगड़ी डील बन चुकी है, इसके लिए मैंने डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है, जाके चेक कर सकते हो। तो गाइज यहाँ पे थर्ड वॉच हम कौन सी रखेंगे? थर्ड वॉच यहाँ पे आती है कम प्राइस ब्रैकेट में, ये आती है नॉइस की आइकन टू vista. गाइज काफी किलर डील बन जाती है इस वॉच की भी, सत्रह सौ निन्यानवे रुपए के प्राइस ब्रैकेट में देखने को मिल रही है। जब ये लॉन्च हुई थी पच्चीस सौ रुपए की, मैंने खुद बाय की थी पिछले साल I guess. इसको आठ या नौ महीने हो चुके हैं, I think दसवां महीने लग जाएगा। तो काफी अच्छा परफॉर्म कर रही है। मेरे से अराउंड ये सिक्स फीट की हाइट से गिरी थी और यहाँ पे थोड़ा सा ये इसका टिल्ट हो गया, बट अभी भी यहाँ पे वर्क कर रहा है, कोई ऐसा दिक्कत नहीं है। रोटेटिंग क्राउन तो है नहीं इसका, पुश बटन है, तो यहाँ पे प्रॉपर वर्क कर रही है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे last medium to thin to skin सारे इसके लिए काफी परफेक्ट रहती है। एमोलेड डिस्प्ले मिलती है इसमें, two point five D curve glass देखने को मिल जाता है, डीपर ब्लैक पंची कलर्स देखने को मिलते हैं। और गाइस यहाँ पे गेम्स कैलकुलेटर, वॉइस असिस्टेंट तीनों चीज मिल जाती है, जो कि नॉइस की बहुत ही रेयरली वॉचेस में आपको देखने को मिलता है, जो आपको इसमें देखने को मिल जाता है। फ्लॉ ये है कि वॉच में आप सॉन्ग नहीं सुन सकते, ये यूआई इसका जो है सॉन्ग्स को सपोर्ट नहीं करता, तो ये थोड़ा सा फ्लॉ है कहीं ना कहीं, वरना तो वॉच इसके अलावा तो काफी अच्छी है, एक्यूरेसी भी काफी तगड़ी लेके आती है वॉच डेफिनेटली। यहाँ पे एक्यूरेसी अगर मैं बात करूँ, ऊपर मैंने दोनों वॉचेस दिखाई उससे बेटर यहाँ पे एक्यूरेसी आपको देखने को मिल जाएगी, और गेम्स तो यहाँ पे एडेड एडवांटेज मिल ही जाता है, और कैलकुलेटर का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है, तो ये काफी अच्छी चीज बन जाती है इस वॉच में। एंड गाइस इसमें गेम मिलते हैं, इसके ऊपर मैंने दो जो वॉच बताई ना उसमें गेम्स भी नहीं मिलते हैं, तो ये एक इसमें प्लस पॉइंट बन जाता है। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगी, जाके आप ग्रैब कर सकते हो। फ्लिपकार्ट पे अभी ऑन ऑफर मिल रही है सत्रह सौ निन्यानवे रुपए के प्राइस ब्रैकेट में। तो गाइज यहाँ पे आती है ये वाली beatxp की Evoke. beatxp की मैंने दो वॉच रखी हुई, एक तो न्यूक और एक Evoke. Evoke तो काफी बेटर है न्यूक से, क्योंकि इसमें आपको हजार निट्स की ब्राइटनेस मिल जाती है। यहाँ पे डिस्प्ले भी थोड़ी सी बड़ी मिलती है, वन पॉइंट फोर थ्री इंचेस की डिस्प्ले मिलती है। अभी बहुत सारे लोग बोलेंगे ये क्या कोई इशू है इसमें लाइन, नो गाइज ये बाय डिफॉल्ट इसका वॉच फेस ये वाला मिलता है। एंड गाइज ये वॉच आपके लास्ट मीडियम्स की ठीक है, थिनिश पेंसिल अच्छी नहीं लगेगी, ध्यान रखना है। ये वॉच देख सकते हो वन पॉइंट फोर थ्री इंचेस की डिस्प्ले आती है, ये आपके फॉर्मल लुक में आती है, सेकेंडरी बटन देखने को मिल जाता है, काफी अच्छी वॉच है। ये प्रॉपर रिंग करती है जब कॉल वाल आता है, और अगेन इससे पहले मैंने नॉइस की वॉच बताई, वो भी आपकी रिंग करती है। और यहाँ पे अलार्म पे भी रिंग करेगी बट नॉइस की वॉच में ओनली वाइब्रेट करती है अलार्म पे। तो ये अच्छा है इस वॉच में। और यहाँ पे एक्यूरेसी डिसेंट मिलती है, बहुत ज़्यादा बेटर नहीं कहूँगा यहाँ पे। बट यहाँ पे ये काफ़ी अच्छी डील पे मिल रही है। अट्ठारह सौ निन्यानवे रुपये के कुछ प्राइस ब्रैकेट में देखने को मिल रही है। अगर इसी का ही लोअर वर्जन चाहते हो तो Evoke neo के लिए आप जा सकते हो। लुक और फील सेम ही मिलता है, उसमें कुछ फ़ंक्शन फ़ंक्शंस मिसिंग मिलेंगे, जैसे कि इसमें हज़ार निट्स की ब्राइटनेस मिलती है, उसमें आपको I guess सात सौ आठ सौ निट्स की ब्राइटनेस मिलेगी। तो यहाँ पे ब्राइटनेस उसमें भी काफ़ी अच्छी आगे निकल जाती है वॉच। तो गैस इस वॉच के लिए आप जा सकते हैं। अगेन ये भी वॉच काफ़ी अच्छी आती है। गेम्स कैलकुलेटर यहाँ पे वॉइस असिस्टेंट तीनों चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती हैं। तो गैस इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएगी, जाके आप ग्रैब कर सकते हो बाय कर सकते हो। एल्यूमिनियम केसिंग है two point five D curve glass देखने को मिल जाता है। लुक और फील काफी प्रीमियम आता है वैसे इस वॉच का। इस तरीके का स्ट्रैप चाहिए तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएगी, आप जाके ग्रैब कर पाओगे। स्पोर्ट्स स्ट्रैप्स आपको मैं दे दूंगा लिंक ट्वेंटी टू एम का आफ्टर मार्केट का आप इसमें स्ट्रैप लगा सकते हो। अब आती है last but not the least, यहाँ पे आती है फिट शॉट की क्रिस्टल या beatxp की अनबाउंड प्लस भी कह सकते हो, बट अनबाउंड प्लस का जो प्राइस है वो ज़्यादा है, तो मैं रिकमेंड करूंगा यहाँ पे ये वाली जो आपकी Fitshot की क्रिस्टल है, इसके लिए आप जा सकते हो। काफ़ी प्रीमियम फील आता है इस वॉच का तो खासकर। अब चेन वाला स्ट्रैप तो अवेलेबल है नहीं अभी फिलहाल, बट एक काम कर सकते हो, आप अलग से चेन वाला स्ट्रैप ले सकते हो। लिंक आपको उसकी भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगी। सेम इसी तरीके का चेन आपको मिलेगा हाई क्वालिटी का आपको, और तीन सौ चार सौ रुपये में I guess मिल जाएगा। वो चेन आप ले सकते हो। नॉर्मल वाला आप अभी अगर सर्च करोगे वॉच तो आपको ग्रीन कलर का शेड मिलेगा और silver कलर का आपको डायल मिलेगा उसका। तो silver कलर में silver कलर की चेन आप यूज़ कर सकते हो। ब्लैक कलर वाली चेन भी अच्छी लगेगी, बट silver ज़्यादा अच्छी लगेगी। ये आपको काफ़ी ज़्यादा फीचर के साथ आती है। 560 निट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है इसमें आपको देखने के लिए, और एप्पल के लुक के साथ आती है, बट थोड़ा सा डिफरेंट लुक है इसका, एप्पल की कॉपी नहीं लगती है, थोड़ा सा अलग है इसका। और एमोलेड ऑलवेज ऑन डिस्प्ले मिल जाती है यहाँ पे, और यहाँ पे लैग वैग भी नहीं करती है वॉच, काफ़ी अच्छा परफॉर्म करती है वैसे, देख सकते हो यहाँ पे ज़्यादा लैग वैग नहीं है। एंड गाइज यहाँ पे आपको लिस्ट ग्रेड वाला टू इंटू मेन्यू मिल जाता है। यहाँ पे इमोशन टेस्ट का ऑप्शन देखने को मिलता है, यहाँ पे गेम्स कैलकुलेटर का, वॉइस असिस्टेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, पासवर्ड प्रोटेक्शन का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है इस वॉच में इटसेल्फ, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। डेडिकेटेड सेंसर के साथ आती है, बट एक्यूरेसी मैं कहूँगा यहाँ पे सो सो है, बहुत अच्छी नहीं है, मतलब नॉर्मल आपको एक्यूरेसी मिलती है। इन सारी वॉचेस में सबसे बेटर एक्यूरेसी आपको नॉइस की वॉच में मिलेगी। उसके बाद मैं रखना चाहूँगा यहाँ पे जो आपकी beatxp की न्यू वॉच है उसमें मिलेगी, फिर Fitshot की क्रिस्टल मिलेगी, फिर fireboltt की वॉच में मिल जाएगी आपको देखने के लिए एक्यूरेसी। तो इस तरीके से एक्यूरेसी देखने को मिलती है। एंड गाइज इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, काफी अच्छी डील बन जाती है। ये भी आपको अराउंड दो हज़ार रुपये के प्राइस ब्रैकेट में किलर डील पे मिल रही है। इस प्राइस ब्रैकेट में ही मिलती है, इससे कम में ये जाती नहीं है। वैसे सबसे लीस्ट इसका प्राइस गया था I think big billion day sale पे, I think इसका प्राइस अठारह सौ निन्यानवे कुछ गया था, या उससे कम तो कभी गई नहीं है। तो उन्नीस सौ में भी अगर आप मतलब दो हज़ार रुपये की प्राइस ब्रैकेट में भी लेते हो इस वॉच को तो काफ़ी अच्छी डील बन जाती है। Last to medium to thin wrist के लिए काफ़ी अच्छी लगती है वॉच, तीनों रिस्ट पे काफ़ी अच्छी ये बन जाती है। तो गाइज लिंक इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो गाइज आपको ये वीडियो कैसी लगी जरूर मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना, एंड इस वीडियो को मैक्सिमम से मैक्सिमम लोगों तक शेयर कर दो। एक लाइक तो बनता है हमारे चैनल पे, अगर आप आ गए हो गलती से तो एक लाइक कर दो और शेयर कर दो इस वीडियो को मैक्सिमम से मैक्सिमम लोगों तक। मिलते हैं आप सभी से अगली वीडियो में, टिल then bye bye.